तो हमारे यहाँ पे अभी है रिद्धि माँ अवेलेबल है यहाँ पे। तुमको कुछ खाना है क्या?
हाँ, नहीं खाना है।
नहीं खाना है?
नहीं।
क्यों, पापा के डर से नहीं खाना है? लोग का मसाला डोसा आ चुका है। Hey guys, welcome to our new blog. क्या हालचाल, कैसे आप लोग? तो दोस्तों आज है 11 दिसंबर और हम लोग की मॉर्निंग की शुरुआत हो चुकी है। पार्थ रिद्धि भी सो के उठ चुके हैं, हम लोग का चाय नाश्ता भी कंप्लीट हो चुका है। तो <clears throat> आज का शेड्यूल हम लोग का ऐसा है कि थोड़ा कुछ प्लान बन रहा है बाहर जाने का, तो अब वो कितना सक्सेस हो पाता है हम आपको आगे के ब्लॉग में अपडेट करेंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो भी लोग हमारे चैनल से नए जुड़े हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हम लोग डेली ही ऐसा ब्लॉग पोस्ट करते हैं, डेली ब्लॉग पोस्ट करते हैं अपने इस चैनल पे। और जो लोग एग्जिस्टिंग हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं ब्लॉग में और मिलाते हैं आप लोगों को पार्थ और रिद्धि से। ये रहा पार्थ। पार्थ सबको हेलो बोलो। हेलो। <laughs> ये फोन में हेलो बोल रहा है, तुम फोन में हेलो बोल रहा है। तो पार्थ का नहाना हो गया है और ये बिल्कुल फ्रेश हो गया है पार्थ। है किसी दिया है गुड मॉर्निंग, किसी दिया है पापा को? मैं। और रिद्धि अभी गई है नहाने, तो जैसे ही नहा के आती है रिद्धि, फ्रेश होके आती है, आप लोग से मिलाते हैं। रिद्धि नहा के आ चुकी है और रिद्धि सबको हेलो बोलो। रिद्धि <laughs> अभी रिद्धि और पार्थ का हेलो का मतलब दूसरा हो गया है कि जैसे फ़ोन में हम लोग हेलो बोलते हैं, वह ये लोग ऐसे हेलो बोलते हैं। चलो रिद्धि, रिद्धि राधे राधे कर दो। राधे राधे कैसे करते हैं बेटा? अब पापा को गुड मॉर्निंग बोली है? गुड मॉर्निंग किसे दी है पापा को? चलो सबको टाटा बोल दो। अब हम जा रहे हैं, बाद में मिलेंगे। ये दोनों अभी सो के उठ गए महारथी। हे रिद्धि, तुम्हारे जूता में क्या चल रहा है बेटा? जा, रिद्धि के जूता में बत्ती चल रहा है। रिद्धि, रिद्धि तुम्हारे जूता में बत्ती चल रहा है। अपार तुम्हारा जूता कहाँ है? तुम्हारा जूता कहाँ है बेटा? जाओ मम्मी को बोलो मेरा जूता पहना दो, जाओ तो। रिद्धि आओ, आ जाओ रिद्धि, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ।
अभी शाम के 7 बज गए हैं और पार्थ रिद्धि यहाँ पे खेल रहे हैं। एक खेल रहा है बाल्टी से और दूसरा मग से। तोड़ दे तोड़ दे तोड़ दे, नाना आएंगे तुमको मार मार के तोड़ देंगे, समझ गया लड़का। और यहाँ पे गुटबाजी चल रही है कि किसको क्या खाना है इवनिंग का स्नैक्स। हो महाराज,
नहीं नहीं
बाबा बाबा वाला बाबा,
नहीं नहीं नहीं
ये क्या है? तो मैं अभी निकल रहा हूँ बाहर के लिए, तो जल्दी बोलिए, आपको कुछ खाना है मैडम?
नहीं।
तुमको कुछ खाना है?
हाँ।
क्या नहीं खाना है?
नहीं नहीं खाना है। नहीं।
क्यों, पापा के डर से नहीं खाना है?
कहते डेली होटल बाजी है तोर सबके।
अच्छा
पापा करे डेली होटल बाजी है तोर सबके।
समझे समझे, तो मतलब जैसे ऑफ कैमरा होंगे उसके बाद खाना है, है ना? रिकॉर्ड हो रहा है यहाँ पे। बोले हाँ मैडम कहाँ गई? जा भाग गई। अच्छा, तो यहाँ पे जो भी लोग बोल रहे हैं कि हमको नहीं खाना, एक्चुअली में उनको खाना है। हालांकि पापा कल फोन किए थे और बोल रहे थे खाली तुम लोग का होटल बाजी हो रहा है, इसलिए सब लोग बोल रहे हैं नहीं हमको नहीं खाना है। ऑन कैमरा ये बोल रहे हैं, बट ऑफ कैमरा सबको खाना है। तो हमारे यहाँ पे अभी है रिद्धि माँ अवेलेबल है यहाँ पे। ये टीका लगा के रुद्राक्ष का माला पहन के, क्या हो रहा है रिद्धि? अभी हम लोग आए हैं भगवान भोजनालय एवं जलपान गृह में। यहाँ पर शुद्ध शाकाहारी भोजन मिलता है। तो यहाँ पे हम लोग को एक्चुअली मसाला डोसा खाने का मन हो रहा था, तो हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं और चलते हैं मसाला डोसा खा के बताते हैं कैसा लगता है। हम लोगों ने ऑर्डर किया है मसाला डोसा, हमारे साथ में रिद्धि और प्रज्ञा। तो और पल्लवी के लिए हम लोग पैक करा करके लेके जाएंगे। मसाला डोसा आ चुका है, प्रज्ञा का भी आ चुका है और प्रज्ञा टेस्ट करने वाली है अभी। और रिद्धि ऑलरेडी खाना स्टार्ट भी कर चुकी है यहाँ पे। रिद्धि कैसा लग रहा है? जा कैसा लग रहा है? अच्छा है टेस्ट? तो गाइस टेस्ट वाइज बहुत ही मस्त है, एकदम ऑसम टेस्ट है। यहाँ पे जो सांभर और चटनी है फर्स्ट क्लास है। तो अगर कभी आप लोग मुजफ्फरपुर में आओ तो टावर से आपको राइट हैंड साइड में जाना पड़ेगा, आपको 100 मीटर दूरी पे मिल जाएगा ये भगवान जलपान, जो यहाँ पे शुद्ध शाकाहारी भोजन मिलता है। यहाँ का आप डोसा ट्राई कर सकते हो, बहुत ही टेस्टी बनाते हैं ये लोग। रिद्धि यहाँ पे बैठ गई है डोसा खाने के लिए, बड़े प्यार से खा रही है। तो सोचिए जब बच्चे को इतना पसंद आ रहा है तो बड़ों को कितना पसंद आएगा। बहुत ही टेस्टी डोसा है यहाँ का। रिद्धि, रिद्धि पूरा एकदम ध्यान है इसका डोसा पे।
हम लोग का डिनर हो गया। यहाँ पे हम लोग डोसा खाने आए थे, डोसा खा लिए, बहुत मस्त डोसा लगा। और थोड़ा मिठाई वगैरह लेना था पल्लवी के लिए और नानी के लिए, तो वो भी ले लिए और पल्लवी के लिए डोसा भी पैक करा लिए हैं। गाइस अभी रात के 11 बज चुके हैं और मैं ऊपर आ गया और बच्चे दोनों सो गए हैं। पार्थ रिद्धि 10 बजे से ही सो रहे हैं वो लोग अपना डिनर वगैरह करके, और हम लोग तो बाहर से डिनर करके आए थे, तो हम लोग अभी डिनर करने के बाद सब बैठ के ऐसे ही थोड़ा देर बात बात कर रहे थे। तो फाइनली अब सब लोग सोने जा चुके हैं, मैं आ गया ऊपर और करना है मुझे अब एडिटिंग, और उसके बाद ब्लॉग को शेड्यूल करके मुझे भी सो जाना है। तो आज का ब्लॉग यहीं पे एंड करते हैं और मिलते हैं कल के ब्लॉग में। सो गाइज़ अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। तब तक के लिए good night and thank you for watching.